Hello student, welcome to my channel. आज मैं आप लोग के लिए एक छोटा सा टॉपिक जो है Mughal Empire के रूलर का नाम और उनका जो है रूलिंग पीरियड, ये मैं इस video में लेकर के आई हूँ। ये जो है आपका मिडेवल हिस्ट्री से है। ये जो आपका है मुगल रूलर्स और जो है उनके रूलिंग पीरियड, ये जो है मिडिवल हिस्ट्री से है Mughal Empire का। Mughal Empire के जितने भी रूलर थे और उनका रूलिंग पीरियड वो आपको इस video में मिलेगा। तो आइए हम लोग देखते हैं। ये पूरा कलेक्शन है Mughal Empire के रूलर का और उनका रूलिंग पीरियड का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे Mughal Empire जो है ये कितने फेज़ में था। दो फेज़ में जो है स्टूडेंट ये Mughal Empire जो है आपका ये डिवाइडेड था, ग्रेट मुगल और लेटर मुगल। ग्रेट मुगल्स जो है उस पीरियड को कहा गया है जिसमें बाबर से लेकर के जो है आपका बाबर से लेकर के जो है औरंगजेब तक जो है वो शासन किया था। ग्रेट मुगल में जो है बाबर से लेकर के औरंगजेब तक शासन किया था। और बाबर जो है वो और उसके बाद के जितने भी रूलर आए और लास्ट जो है औरंगजेब जो था, ये सभी के सभी जो है ग्रेट मुगल में आए, क्योंकि इनके टाइम में जो है Mughal Empire का जो है बहुत ही अच्छे से डेवलपमेंट हुआ था। हर एवरी फील्ड कह सकते हैं हम कि सभी फील्ड में जो है, सभी क्षेत्र में जो है Mughal Empire का जो है वो डेवलपमेंट हुआ था, विकास हुआ था। इसलिए जो है इसे ग्रेट मुगल कहा गया। जितने भी रूलर जो थे वो बहुत ही जो है कैपेबल थे, योग्य थे। और नेक्स्ट जो है आपका ये लेटर मुगल है। लेटर मुगल में जितने भी रूलर थे वो उतने पॉपुलर नहीं हुए, ये अनपॉपुलर थे। और इसमें जो है फर्स्ट रूलर जो था वो बहादुर शाह जो है वो फर्स्ट था और लास्ट रूलर जो है वो बहादुर शाह जो है वो सेकंड था। तो ग्रेट लेटर मुगल में जो है रूलर जो है फर्स्ट जो है वो बहादुर शाह फर्स्ट है और लास्ट जो है वो बहादुर शाह सेकंड है। तो आइए अब हम लोग इसको देखते हैं डिटेल में कि ग्रेट मुगल्स में कितने रूलर थे और उनका रूलिंग पीरियड क्या क्या था और लेटर मुगल में कितने रूलर थे और उनका रूलिंग पीरियड जो है वो क्या क्या था, कब कब तक था। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे ग्रेट मुगल। ग्रेट मुगल्स में जो है सबसे पहले जो है वो रूलर है बाबर। ये जो है 1526 से लेकर के 1530 तक जो है ये शासन किया था। बाबर जो है ये Mughal Empire का फाउंडर है, था, सॉरी है नहीं, Mughal Empire का फाउंडर था। और फिर जो है हुमायूं, हुमायूं जो है ये 1530 से लेकर के 1540 तक जो है ये शासन किया था। उसके बाद फिर से जो है ये 1555 से लेकर के 1556 तक जो है ये शासन किया था। और यहाँ पे स्टूडेंट एक चीज़ आपको देखने को मिल रहा होगा कि ये बीच में जो है वो गैपिंग जो है वो 15 ईयर का वो क्यों है। 15 ईयर का गैपिंग के पीछे रीज़न क्या है कि Mughal Empire जो है हुमायूं के टाइम में जब शेर शाह सूरी जब हुमायूं को जब हराया था तो हुमायूं को हराने के बाद जो है आपका हुमायूं को हराने के बाद जो दिल्ली में जो है आपका Mughal Empire को जो है डिस्ट्रॉय करके हम कह सकते हैं कि उसको हटा करके जो है दिल्ली सल्तनत पे जो है शेर शाह सूरी जो है वो अपने एम्पायर को जो है इस्टेब्लिश किया था, जो सूर डायनेस्टीज़ के नाम से जाना गया। इसमें जो है वो 15 ईयर तक जो है वो सूर डायनेस्टी पे जो है, सूर डायनेस्टी पे जो शासन किया था। शेर शाह सूरी के जितने भी और उसके बाद के जितने भी रूलर थे वो मतलब कि शासन किए और सूर डायनेस्टी जो है 15 ईयर तक जो है वो आपका रहा। बाद में चल कर के जब इसकी सूर डायनेस्टीज जो है उसकी स्थिति जो है जब ख़राब होने लगी, वीक होने लगा उसका कंडीशन, तो हुमायूं ने इसका बेनिफिट उठाया और बेनिफिट उठा करके जो है फिर से जो है अटैक किया और जिसे बोल सकते हैं री इस्टेब्लिश करना। तो Mughal Empire को जो है हुमायूं जो है 1555 में फिर से जो है री इस्टेब्लिश करता है और दुर्भाग्यवश जो है वो लंबे समय तक जो है वो शासन नहीं कर पाया। इसलिए हुमायूं को जो है आपका कहा जाता है एक दुर्भाग्य ये अभागा रूलर के ना से भी जाना जाता है, क्योंकि जो है ये अच्छे तरीके से जो है शासन नहीं कर पाया था। 1555 से ले कर जो के जो है आपका 1556 का जो पीरियड है इसमें मात्र वो छः महीने तक ही जो है वो शासन किया था। हुमायूं की जो है डेथ हो गई थी, आपका सीढ़ियों से गिर के, लाइब्रेरी की सीढ़ियों से गिर करके जो है इसका डेथ हो गया था। तो मतलब जब इसने जब Mughal Empire को रीइस्टेब्लिश किया, ये अच्छे तरीके से जब फिर से शासन कर सकता था, तो जो है कह सकते हैं भाग्य ने इसका साथ नहीं दिया था। फिर जो है आपका ये अकबर है। अकबर जो है ये 1556 से लेकर के 1605 तक शासन किया था। उसके बाद जहांगीर है। जहांगीर जो है 1505 से लेकर के 1627 तक जो है ये शासन किया था। नेक्स्ट है आपका शाहजहां। शाहजहां जो है 1627 से लेकर के 1658 तक जो है ये शासन किया था। उसके बाद ग्रेट मुगल का लास्ट रूलर जो है वो औरंगजेब है, जो फिफ्टीन सॉरी सिक्सटीन फिफ्टी एट से लेकर के जो है 1707 तक जो है ये शासन किया था। जिसमें हम लोग देखेंगे स्टूडेंट कि सबसे अधिक जो है ये ग्रेट मुगल में औरंग अकबर और औरंगजेब जो है ये शासन किया था लंबे समय तक, ऑलमोस्ट कह सकते हैं आपका जो है फिफ्टी ईयर तक। नेक्स्ट अब हम लोग देखेंगे लेटर मुगल। देखिए लेटर मुगल जो है ये Mughal Empire का दूसरा फेज़ है, सेकंड फेज़ है आपका Mughal Empire का, जिसमें जो है जितने भी जो रूलर थे उनका नाम हम लोग देखेंगे और उनका रूलिंग पीरियड। देखिए बहादुर शाह जो है, बहादुर शाह फर्स्ट जो है ये 1707 से लेकर के 1712 तक जो है ये शासन किया था। ये औरंगजेब का बेटा था। इसके बाद जो है जहांदार शाह, जहांदार शाह जो है ये 1712 से लेकर के 1713 तक जो है ये शासन किया। नेक्स्ट है आपका फर्रुख सियार। फर्रुख सियार जो है 1713 से लेकर के 1719 तक, 19 तक जो है ये शासन किया था। स्टूडेंट हम लोग अब इसमें देखेंगे कि इतने जो है लेटर मुगल के रूलर हैं तो इसमें से कौन-कौन से जो है इंपॉर्टेंट है ये भी मैं आपको बताती चलूँगी। जिसमें से हम लोग सबसे पहले देखेंगे बहादुर शाह के बारे में। बहादुर शाह फर्स्ट जो है ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये लेटर मुगल का पहला रूलर था।
और उसके बाद जो है नेक्स्ट है फ़ारूक सियार जो है ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि फ़ारूक सियार जो है ये वही रूलर था जिसने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को जो है बंगाल में फ्री ट्रेड की परमिशन दी थी। उसके बाद जो है आपका रफ़ुद्दीन दराज जो है ये आपका नाइन सेवनटीन नाइनटीन में शासन किया। रफ़ुद्दीन दौलास जो है ये भी सेवनटीन नाइनटीन में शासन किया। स्टूडेंट आप देख रहे हो कि ये भी दोनों जो है ये बहुत ही कम टाइम तक जो है ये शासन किए थे। ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं कि दो तीन महीने कम से कम जो है ये दो तीन महीने जो है ये शासन किए होंगे। मतलब कि सेवनटीन नाइनटीन में जो है इन दोनों का जो है रूलिंग पीरियड जो है वो स्टार्ट होकर के एंड भी हो गया। उसके बाद जो है आपका मोहम्मद शाह, मोहम्मद शाह जो है ये मोहम्मद शाह रंगीला के नाम से भी जाना जाता है और मोहम्मद शाह रंगीला को जो है सन की रूलर भी कहते हैं, क्योंकि जो है ये बहुत ही जो है अलग माइंड का ये रूलर था। इसे जब जो मन में आता था वो कर जो है करने से वो नहीं झिझकता था। इसके बाद जो है इसका रूलिंग पीरियड देखेंगे हम लोग तो 1719 से लेकर के है 1748। ये मोहम्मद शाह जो है ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी के रूलिंग पीरियड में जो है नादिर शाह जो है इसने जो है इंडिया पे अटैक किया था और Mughal Empire की जो है स्थिति जो है वो पूरे तरीके से जो है डमाडोल हो गई थी, पूरे तरीके से जो है वो ख़राब हो गया था। उसके बाद देखिए नेक्स्ट जो है आपका अहमद शाह बहादुर है। ये जो है सेवनटीन फोर्टी एट से लेकर के सेवनटीन फिफ्टी फाइव तक जो है ये शासन किया। आलमगीरी टू जो है ये आपका सेवनटीन फिफ्टी फोर से लेकर के जो है आपका ये सेवनटीन फिफ्टी नाइन तक जो है ये शासन किया था। उसके बाद है शाह आलम सेकंड। शाह आलम सेकंड जो है ये 1759 से लेकर के जो है 1806 तक जो है शासन किया था। अब इसमें हम लोग देखेंगे, जैसे देखिए शाह आलम सेकंड जो है ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी के टाइम में जो है आपका बैटल ऑफ बक्सर हुआ था। बैटल ऑफ बक्सर में जो है ये मीर कासिम की तरफ से था और ब्रिटिश के अगेंस्ट जो है ये फाइट किया था। नेक्स्ट है आपका अकबर टू। अकबर टू जो है ये 1806 से लेकर के जो है 1837 तक जो है ये शासन किया था। और अकबर टू जो है ये इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि अकबर ये वही रूलर है जिसने मोहन रॉय को जो है राजा की उपाधि दी थी और जिसे हम लोग आज के टाइम में राजा राम मोहन रॉय के नाम से जानते हैं। तो स्टूडेंट राजा राम मोहन रॉय जो हम लोग कहते हैं तो उनको जो राजा की उपाधि किसने दी थी, तो यही अकबर टू ने। उसके बाद जो है आपका लास्ट है जो है बहादुर शाह सेकंड। बहादुर शाह सेकंड जो है इसका रूलिंग पीरियड है 1837 से लेकर के एटीन हंड्रेड, 1858। इसका रूलिंग पीरियड जो है स्टूडेंट वो 1837 से लेकर के जो है आपका 1858 तक का है। और बहादुर शाह जो है ये इम्पोर्टेंट रूलर इसलिए भी है क्योंकि ये लेटर मुगल, Mughal Empire का जो है लास्ट रूलर था और इसके बाद जो है Mughal Empire जो है पूरे तरीके से जो है समाप्त हो गया और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी ब्रिटिश का जो है वो शासन जो है इंडिया में इस्टेब्लिश्ड हो गया था। तो स्टूडेंट ये था आपका, Mughal Empire के जितने भी रूलर और उनका रूलिंग पीरियड। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपके लिए ये जो है यूज़फुल हो। Thank you for watching this video.